हेलो बच्चों, I am Amit Bijarnia, your physics teacher at competition. जब से JEE Main की डेट्स और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आए हैं तब से काफ़ी बच्चे परेशान हैं, ख़ास तौर से जो बच्चे 75% क्राइटेरिया में फिट नहीं बैठते और कुछ बच्चे ऐसे जिनको लगता है कि एग्ज़ाम थोड़ा सा लेट होना चाहिए था, एग्ज़ाम थोड़ा सा पोस्टपोन होना चाहिए था, एग्ज़ाम के बारे में हमें इन्फॉर्मेशन पहले से दी जानी चाहिए थी। इसके लिए बच्चों ने और ऑफ कोर्स हम जैसे टीचर्स ने एक तरह से एनटीए को बताने की कोशिश भी की मेल के थ्रू कि आप एक बार है ना थोड़ा एग्ज़ाम को डिले करें या फिर तो कम से कम 75% में जो ड्रॉपर वाला बच्चा है एटलीस्ट उसको तो रिलैक्सेशन दे ही दें। इसमें एनटीए की तरफ से एक रिप्लाई आया है, बहुत सारे बच्चों के पास ये रिप्लाई आया होगा, हमारे बच्चों के पास भी ये एनटीए की तरफ से एक रिप्लाई आया है। इस रिप्लाई का जो सार है वो मैं आपको बताऊंगा और इसके बाद हमें क्या करना चाहिए वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो प्लीज़ एक बार आप पूरी पूरी बात अच्छे से सुनिएगा। कोई भी बच्चा अगर आपको ऐसा लगता हो कि जो जो इन इनजस्टिस के कारण हल्का सा परेशान हुआ हो, उसको एटलीस्ट ये वाला वीडियो फॉरवर्ड करें, जिससे वो एक, उसको एग्जैक्टली आइडिया लगे कि उसे करना क्या है, किस तरह से वो अपनी बात जो है वो रेस्पेक्टिव कमेटी के जो हेड्स हैं उनको पहुंचा सकता है। तो एक बार ये वाला वीडियो हर उस बच्चे को फॉरवर्ड करें जो बच्चा थोड़ा सा इस एनटीए के इनजस्टिस के कारण परेशान हो, क्योंकि हो सकता है कि हम अगर अच्छे से दबाव बनाएं तो वो अपने डिसीजंस को वापस ले लें और बच्चों का थोड़ा सा फ़ायदा हो जाए। तो प्लीज़ इस बात को थोड़ा सा एज ए मिशन मोड में यूज़ कीजिएगा और एटलीस्ट जैसा मैं कहूँ वैसा अगर हमने करने की कोशिश की तो एक अच्छा खासा दबाव बन सकता है और हो सकता है कि एनटीए अपने बैकफुट पे आए, एनटीए नहीं तो एग्जैक्टली जो जेईई एपेक्स बॉडी है वो बैकफुट पे आए और वापस से अपने डिसीजन को रोल बैक करे और एटलीस्ट जो 75% का क्राइटेरिया है उसको कम से कम ड्रॉपर के लिए तो हटाए हटाए, और जो बच्चे पोस्टपोनमेंट के लिए बैठे एटलीस्ट वो भी अपनी बात तो एटलीस्ट कहें ही कहें। तो कौन सा राइट प्लेटफॉर्म है जहाँ पर अपनी बात कह सकते हैं उस चीज़ को मैं डिस्कस करने वाला हूँ। तो जो कोई बच्चा ऐसा हो जो अपनी बात बोलना चाहते हो एटलीस्ट उस बच्चे तक ये वाला वीडियो ज़रूर पहुँचाए, ठीक है। आप उसको व्हाट्सएप पे, टेलीग्राम पे कैसे न कैसे करके इस वीडियो का लिंक भेज दीजिएगा, ठीक है। तो उनको एग्जैक्टली आइडिया लग जाए कि एग्जैक्टली उनको करना क्या है। पहले मैं ये डिस्कस कर रहा था कि एनटीए की तरफ से रिप्लाई क्या आया। एनटीए की तरफ से ये रिप्लाई आया, मैं सिर्फ और सिर्फ मेन दो पैराग्राफ पढ़ रहा हूँ। पहला ये कि the NTA is an examination conducting body, the role of NTA is limited to invite online application forms, conduct JEE Main exam, declaration of NTA scores and handling over the score data, all India rank, merit list to the JoSAA and CSAB। कि भाई हम तो सिर्फ और सिर्फ फॉर्म भरवाते हैं, एग्जाम कराते हैं, रिजल्ट निकालते हैं और इस रिजल्ट को हम जो भी जोसा और CSAB हैं उनको हम हैंड ओवर करते हैं, बस इतना एक काम हमारा है। अब फिर इसका मतलब ये एलिजिबिलिटी वगैरह डिसाइड करना किसका काम है, तो एनटीए ऐसा कहता है, जो कि बात सच भी है, वो ऐसा कहते हैं कि एनटीए conduct the exam, JEE Main of course, based on the syllabus, examination pattern, age limit, education qualification, percentage criteria, etc., as per criteria fixed in the meeting of JAB, that is JEE Apex Board, who is the final authority for setting the policies, rules and regulations. मतलब जो कुछ भी करेंगे वो सिर्फ और सिर्फ जैब ही करेगा, JEE apex board ही करेगा। ठीक है, इसका यह अर्थ कतई नहीं है कि एनटीए का जैब के अंदर किसी प्रकार का कोई रोल नहीं है। जो एनटीए के चेयरपर्सन है वो भी जैब के एक मेंबर हैं और हम जो बात एनटीए को बोल रहे हैं, अगर वो चाहें तो वो जैब के अपने उस मीटिंग के अंदर बड़े आराम से अपनी बात को रख सकते हैं। बट उन्होंने इस मेल के थ्रू तो एक तरह से पल्ला झाड़ लिया कि यार मेरे अलावा भी वहाँ पर बहुत सारे लोग बैठे हैं, मेरे बस का तो नहीं है। तो किन के बस का है? तो मैंने बेटा काफ़ी ऐसे है ना, काफ़ी देर समय लगाकर जो भी जैब की कमेटी के जितने भी लोग हैं उनकी जो रिलेवेंट Email IDs हैं वो निकाली हैं। ये Email IDs मैं इस video के डिस्क्रिप्शन के अंदर भी रख दूंगा, तो आप वहां से कॉपी करके मेल करें, वहां से आप कॉपी करके मेल करें, ठीक है। ऐसे अदरवाइज हो सकता है कि आप कुछ अलग उठा लें, अलग तरीके से लिख लें, हल्का फुल्का भी अगर मान लो कि एक भी लेटर का इधर से उधर हुआ तो ऑब्वियस बात है ईमेल आईडी गलत हो जाएगी। तो जो भी आपको मेल करना है, जो भी आपको बात बोलनी है, वो इन Email IDs पर करनी है। एक चीज़ मैंने भी सोची कि यार ईमेल आईडी हम आपको बना कर दे देते हैं, सॉरी ईमेल हम आपको बना के दे देते हैं, फ्रेम करके देते हैं कि यार ये वाला मेल कर दो, इससे बात नहीं बनेगी। इससे उनको लगेगा कि ये जो सारी सारी मुहिम है एक मैन्युफैक्चर्ड मुहिम है। तो इसलिए आप अपने शब्दों का यूज़ करें, अपनी व्यथा को बताएं, अपने साथ तुम्हारे साथ जो भी इनजस्टिस हुआ है उसको अपने शब्दों में कहें। उसमें ज़्यादा ग्रामर का, अंग्रेजी का सोचने की जरूरत नहीं है। जो तुम्हें लगता हो उस बात को लिखें इन Email IDs पर। बहुत सारे बच्चे आप में से ऐसे होंगे जिनको लास्ट ईयर एनआईटी मिल रही थी, 75% क्राइटेरिया लास्ट, लास्ट ईयर था नहीं, बड़े आराम से मिल रही थी और अपनी आईआईटी को, एनआईटी को बेटर करने के लिए या फिर आईआईटी जाने के लिए ड्रॉप लिया और आज के दिन उनसे एलिजिबिलिटी हटा ली गई है। तो एटलीस्ट वो बच्चा अपनी बात को, अपनी व्यथा को अच्छे तरीके से अपने शब्दों में लिखे और इन Email IDs पर लिखे और सारे के सारे जो मेल आईडीज़ हैं उनको कॉमा लगा लगा कर एक साथ ही सबको मेल कर सकता है, अलग अलग भी कर सकता है और एक साथ भी कर सकता है। जो मेल आईडीज़ है मैं एक बार बता देता हूँ, J A D V two zero two three at I I T G dot A C dot in, Bhaskar at the rate I I T M dot A C dot in. ये जो भास्कर सर हैं ये आई I T Madras के पुराने डायरेक्टर हैं और पूरी की पूरी जो जैब की मतलब जो JEE apex board है उस पूरी की पूरी कमेटी के ऑनरी हेड है, चेयरपर्सन है। तो सबसे ज़्यादा मतलब जिनका से है वो भास्कर सर है, ठीक है। ये भास्कर सर का मुझे वो मेल आईडी मिला है जो उनके आईआईटी मद्रास में जो यूज़ करता था, तो मुझे ऐसा लगता है कि अभी भी शायद सर यही यूज़ कर रहे होंगे, ठीक है। बाकी लोग जो है वो आईआईटी के, सॉरी, इस जैब एपेक्स बॉडी के बोर्ड के मेंबर्स हैं। सर तो हेड हैं, बाकी सारे के सारे मेंबर्स हैं। मेल ईमेल आईडी सुन लीजिए बेटा, director@kiitkgp.ac.in, director@iitb.ac.in, director@iitg.ac.in, director@mnit.ac.in, ddas@iiitb.ac.in, director@iiitn.ac.in, director@iiitk.ac.in, genadmin@nta.ac.in, cbse@nic.in, dg@nic.in, dg@cdac.in, secy.dhe@nic.in, sorry at the rate N I C dot in, director@nitrkl.ac.in। ये सारे के सारी Email IDs पर आप अपनी बात को लिखें। साथ ही साथ जो बच्चा आपको लगता हो कि इस पूरे के पूरे एनटीए द्वारा किए गए इनजस्टिस से अगर हल्का फुल्का को परेशान दिखे, त्रस्त दिखे, तो आप उसका थोड़ा साथ दें, उसको बताएं कि हम कोशिश कर रहे हैं, ठीक है, और पढ़ाई करते रहें, पढ़ाई करते रहें। अगर मान लो कि कल को उन्होंने 75% क्राइटेरिया हटा भी दिया तो आप उसका फ़ायदा तभी उठा पाओगे ना जब आप बीच वाले समय को आप वेस्ट नहीं करोगे। तो आप तो बस अपनी लाइफ में से 10 मिनट के आसपास का समय निकाल कर अपनी भाषा में एक मेल रेडी कर लें, उसी मेल को इन सारे के सारे Email IDs पर फॉरवर्ड कर दें और इस वीडियो को जहां कहीं आपको लगे कि हाँ यार ये कुछ ग्रुप ऑफ लोग ऐसे हैं जो इसी पर जो कोहरेंट हैं इस बात को लेके कि हाँ भाई 75% का क्राइटेरिया हटना चाहिए या फिर एग्जाम लेट से पोस्टपोन होना चाहिए, तो एटलीस्ट उन लोगों को आप अपना ये वाला जो वीडियो वो फॉरवर्ड कर दें, ठीक है। तो चलिए, है ना, मेरी तरफ से तो इतना ही था। बाकी मैं फिर से कहूँगा आप लोग पढ़ाई करते रहें। अगर उन्होंने 75% का क्राइटेरिया हटाया भी तो आप तो फ़ायदा तभी उठा पाओगे ना जब आप अब से लेकर तब तक सारा सारा समय यूज़ करोगे। तो सिर्फ 10 मिनट ही निकालना, ज़्यादा मत निकालना। चलिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, पढ़ाई करते।